हेलो स्टुदेंट्स वेलकम टू दे मेकैनिक्स इंस्टिट्यूट आज की स्क्लास में हम डायमेंशनल एनालिसिस वीमे विसलेशन के बारे में पढ़ेंगे जिसके अंदर हम वीमा क्या होती है किस तरीके से वीमा को निकाला जाता है जितनी भी भोतिक राशिया उनकी वीमा निकालने का तरीका क्या है वीमा से क्यूशन कौन-कौन से एक्जाम में किस तरीके से पूछा जाता है एक बात हमेशा देखना आप जो फिजिक्स जहां पे लोएस्ट लेवल है जैसे थर्ड ग्रेड की फिजिक्स के क्यूशन आते हैं साइंस के क्यूशन आते हैं वहां से लेके uppermost level तक जहां भी physics आती है जैसे अपन बात करें college lecturer तक की बात करें तो हर जिगए पर वीमा से question पूछा जाता है वो question किस तरीके के होते कैसे question पूछा जाता है एक तो सामाने साब वीमा का question पूछा जाए आपको और एक question को थोड़ा सा level change करके कैसे question पूछा जाता है ब आने वाले मात्रक के बारे में अपन डिसस करेंगे जो general practical life में यूज में लिये जाते हैं आप भी जिनको बोलचाल की भासा में सुनते हो लेकिन आपको पता नहीं चलता कि वास्तर में उनका value क्या है तो उनके बारे में अपन थोड़ा सा डिसस करेंगे जो general दर्वेमान का हो गया, दूरी का हो गया, कौन का हो गया, कुछ मात्रक होते हैं जो बोलचाल की भासा में सामने रूप से इस्तेमाल लिये जाते हैं, numerical में भी उनके ट्रम में आपको value दी जाती है, लेकिन उनके value क्या होते हैं वो आज आपन डिसस करेंगे, तो सामने बोलचाल की भासा मे जो यूज में लिये जाने वाले मात्रक है, उसमें सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हो, दूरी के कौन कौन से मात्रक है, दूरी के जैसे आपका ऐसा ही मात्रक क्या है, मिटर, लेकिन मिटर के अलावा कुछ सामने बोलचाल की भासा में कुछ मात्रक आते हैं, जैसे सब से पहले wavelength का मातरक दे दिया जाता आपको कई question में wavelength का मातरक दे दिया जाता है angstrom तो wavelength का जो मातरक सामाने रूप से wavelength के लिए यूज में रहता है लेकिन किसी का भी हो सकता है तो तरंग धर्दे के लिए कई बार मातरक आपको angstrom या A के उपर dot लगा के दे दिया जाता है capital X से denote किया जाता है X-ray मात्रक को यह important मात्रक है X-ray मात्रक भी दूरी का एक मात्रक होता है कई question में numerical में आपको यह दे दिया जाएगा कि किसी आकर्ती की जो लंबाई है वो आपके पास इतना X-ray है X-ray unit में है तो X-ray unit आपके पास कितनी होती है X-ray minus 14 meter 10 range minus 14 meter होती है आपके पास उसके बाद फर्मी फर्मी जो होता है वो आपके पास होता है X-ray minus 15 meter फर्मी जो मात्रक है जनरली nuclear distance के लिए दिया जाता है नाभी कि यह दूरीयों के लिए सामाने रूप से जो मात्रक इस्तेमाल किया जाता वो होता है फर्मी जैसे आपको ये दे दिया किसी नुकलियस की तिर्जा है वो 1.5 फर्मी है तो फर्मी का मतलब 10 की पावर माइनस 15 मिटर होता है तो ये भी एक सामन्य मातरक है जो यूज में लिया जाता है उसके बाद होता है कि खगोली ये मातरक एक खगोली है मातरक AU से डिनोट किया जाता है इसको एस्ट्रोनोमिकल यूनिट बोला जाता है इंगलिस में AU की वेल्यू होती है 1.496 गुणा 10 की पावर 11 मिटर सबसे इंपोर्टेंट है ये वाला मातरक खगोली है मातरक आपके पास बहुत इंपोर्टेंट है इसकी वेल्य उसके बाद आपको दिया जाता एक परकास वर्स परकास वर्स क्या है जैसे गरहों के बीच की दूरी आपको बताई जाए गरहों के बीच की पर्थवी से चंद्रमा के बीच की दूरी ऐसी दूरिया जो लंबी दूरिया है उनको जब किसी मातरक में डिनोट किया जाता है उनके लिए परकास वर्स या पार्षे की उज में लिया जाता है एक परकास वर्स है जिसको light year भी बोलते है ly उसका symbol है उसकी value होती है 9.467-10 की power 15 meter तो एक परकास वर्स भी परकास वर्स लिखावा वर्स में आप यह मत जाना कि समय का मातरक है यहाँ पर वर्स से इस बात पर नहीं जाना कि समय की इकाई होती है वर्स तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है परकास वर्स आपका दूरी का ही मातरक है उसके बाद आता एक parsec PC से denote किया जाता है parsec को यह भी दूरी का मातरक है ये भी लंबी दूरियों को ग्यात करने के लिए सामाने रूप से यूज मिलिया जाता है जिसका value होता है 3.084 गुना 10 की पावर 16 मिटर तो ये तो हो गई दूरी के मात रख जनरली इसमें से जो लंबी दूरियों के लिए यूज में लिए जाने वाले मात रखिये है ये आपके पास important है इनको याद रखे आप और फर्मी जो है वो nuclear distance के लिए नाभी के दूरियों के लिए मतलब बहुत कम दूरी के लिए सामाने रूप से फर्मी है वो नाभी के दूरियों के लिए यूज में लिए जाता है बहुत कम दूरियों के लिए ठीक है एंगर्स्ट्रेम का जो मातर का वो सामाने ता है तरंग धर्दे के लिए यूज में लिए जाता है किसी वेव की तरंग धर्दे या वेवलेंध के लिए सामानेत है यूज कहीं भी लिया जा सकता लेकिन सामाने रूप से जहां पे पूछा जाता है एक X-ray मातरक होता है जो भी small distance के लिए यूज में लिया जाता है उसके बाद बात करते हैं अपन किसके दर्वेमान के मातरकों की जैसे दर्वेमान का किलोगराम तो सामाने ऐसा ही मातरक होता है उसके अलावा जो मातरक होता है एक होता slug दर्वेमान का एक मातरक होता है slug जो आपके पास लगबग साड़े चोदा किलोगराम के बराबर होता है सलग की वैल्यू जो होती है वो लगबग見て 14.5 kg वीयल वैल्यू अगर बात करें एग्जेक्ट वैल्यू की बात करें तो वो हती है 14.57 kg 14.57 kg होती है आपके पास सलग की उसके बाद एक quintal आता है ये सामाने रूप से सभी को पता एक quintal में 100 kg होते है 100 kg होता है, आपके पास, एक मीटरी टन, जो टन होता है, एक मीटरी टन, उसमें 10 quintal होता है, 10 quintal बोल सकते हो, या 1000 kg बोल सकते हो, ठीक है, या फिर इसको 10 की पावर 3 kg भी बोलते हैं, तो आपके पास 1 मीटरी टन में यह होता है, सबसे important, foot pound second के system में आपने पढ़ा था pound, pound जो ह होता है उसमें लगबग आदा किलो होता नहीं अग्जेक्टली अगर बात करें एक्जेक्टली कितना होता है 453 किलो गराम होता है या फिर बोल सकते जीरो पॉइंट 4535 किलो गराम आपके पास होता है पॉण्ड बे सबसे important और बहुत जादा काम कुशन ज़्यादा तर इस से पूछा जाता है एक आपके पास unit होती है मास की तरवेमान की चंद्र सेखर शीमा चंद्र सेखर लिमिट ठीक है चंद्र सेखर लिमिट है वो आपके पास बड़े पिंडों के दर्वेमान के लिए यूज में लिया जाता है जैसे सूरिय का दर्वेमान हो गया और बड़े गरहों के दर्वेमान की बात करें तो उनके दर्वेमान को मापने के लिए एक बड़ी यूनिट को इस्तेमाल में लिया जाता है जिसको चंदर शेकर शीमा य तो आपके पास यह आजाता है, शुरी का दर्वेमान होता है, 2.10 की पावर 30 kg, वो value रखें, तो आपके पास इसका exact value जो आपके पास है, numerical value आता है, 2.8 गूना 10 की पावर 30 kg, यह हैं बड़े गरहूं का दर्वेमान मा अपने के लिए यूज में लिया जाता है, सामाने तो ऐस गंटे में 60 मिनट होते हैं, 3600 सेकंड होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हाँ यह important है, सोर दिवस, यह थोड़ा नया भी लगेगा आपको, एक सोर दिवस में, एक सोलर डे में आपके पास 86400 सेकंड होते हैं, सेकंड में ही जनरली इसको पूछा जाता है, आप चाहें तो इसको म क्या है आपका, ऐसा यूनिट है सेकंड, तो आपको दिन से मतलब भी नहीं है, अगर आपको क्यूशन में यह दे दिया, कि आपके पास किसी कोई आदमी एक काम को एक वर्स में करता है, फिजिक्स की बात करें, तो एक वर्स का मतलब 365 दिन तो हो गया, सही बात है, लेकिन आप उसको सेकंड में याद रखे, सेकंड में उसकी वेल्य होती है, 3.156 गुणा 10 की पावर 7 सेकंड, क्योंकि फिजिक्स में जनरली सेकंड की यूनिट को ज़्यादा इंपोर्टेंस दिया जाता है, क्योंकि वो की कौन सी यूनिट है, ऐसा यूनिट है, तो कनवर्जन हम सेक होता है, समय का यूनिट, एक सेक में होते हैं, 10 के पावर माइनस 8 सेकंड, मतलब बहुत कम समय होता है, एक सेक, बहुत कम समय को आपने के लिए आपके पास ये लिया जाता है, यूज में, 10 की पावर माइनस 8 सेकंड, एक सबसे इंपोर्टेंट मातर के यहां पे है, चं एक चंद्रमास होता है 27.3 दिन तो ये आपके पास कुछ समय के मात्रक है जो डेली प्रेक्टिकल लाइफ में यूज में लिये जाते हैं क्यूशन में नुमेरिकल में भी ऐसे दे दिया जाता है जैसे सोर दिवस किसी की उनिट दे दी गई आपको तो उसको सेकिंड में बदल होते हैं 60 एक डिगरी में 60 आर्क मिनेट होते हैं आर्क मिनेट को डेस से दिनोट किया जाता है ठीक है एक मिनेट में एक आर्क मिनेट में कितने आर्क सेकिंड जैसे मिनेट में 60 आर्क सेकिंड वैसे आर्क सेकिंड को डबल डेस से दिनोट किया जाता है फिर एक डिगरी में radian आपको पता यह कितना होता है pi by 180 radian ठीक है अब इस radian को अगर आप 1 degree की जगए 60 arc minute रख दे यहाँ पे 1 degree की जगए 60 arc minute रख दे और radian में convert करें 1 degree को radian में pi over 180 होता है लेकिन अगर इसको calculate करें तो आपके पास आता है 1.74 गुणा 10 की पावर minus 2 radian इस degree को अगर आप exactly calculate करके देखें तो आता है इतना value ठीक है फिर 1 minute मतलब 1 degree में इतने radian होते हैं 1 minute मतलब आपके पास है 60 minute में 1 degree होता है तो 1 minute निकालना है आपके पास तो आपके पास 1 minute के लिए इतने radian हो जाएंगे 2.9 गुणा 10 की पावर minus 4 radian similarly 1 arc second minute या arc है ठीक है न कोना में सा arc में ना पा जाता है arc second arc minute degree तो 1 arc second में होते है 4.84 गुणा 10 की पावर minus 6 radian इनको आप आपसानी से निकाल सकते हो यहाँ पे value substitute करके रख कर ठीक है और 1 radian को आप वैसे निकालो तो radian यहाँ से निकल जाएगा तो यह इसको उधर बेज़ दो 160 वेटा पाई को solve करोगे तो 57.3 degree आजाएगा यह वो मातरक है जो generally आपके पास SI मातरक के अलावा question में दे देता है तो उनकी value आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए जिनमें सबसे important इसमें तीन यह है जो ज़्यादा पूछता है फर्मी का generally सभी को पता होता है nuclear distance और इसमें क्या है एक तो slug वाला है तन वाला तो लगबग सभी को पता है एक pound यह भी सबसे important है चंदर सेकर सीमा बड़े पिंडो के दरवेमान को calculate करने के लिए इसमें सोर दिवस, सेक और चंदरमास यह तीन important है इनमें यह तो साइद सभी को पता है कैसे एक minute में कितने degree होते है यह याद रख लोगे आप यह वाली चीज तो यह सारे calculate हो जाएंगे तो इनको याद रखने की आव सकता नहीं आप निकाल के देख सकते हूँ तो यह तो कुछ महत्यूपूर मात रखोगे अब अपन VMI विशलेशन के उपर आते हैं तो next topic आपका VMI विशलेशन है तो देखते हैं VMI विशलेशन में सबसे पहले अपन बात करेंगे वीमा क्या होती है उसके बाद हम वीमाओं का इस्तेमाल कैसे किया जाता है और क्या-क्या काम में आ सकती है पूरी physics जब आप पढ़ेंगे तो उस physics के अंदर हर जगया पर वीमा आपको पढ़ने की मिलेगी जैसे जैसे नई राशी आती जाएंगी तो आपको उनकी वीमा पढ़नी पढ़ेंगे जैसे कुलाम का नियम पढ़ा था ना उसमें आपन ने हर quantity की वीमा निकाली थी तो वो वीमाएं आपको निकालने का तरीका आ गया तो याद रखने की आवशक्ता नहीं है निकालने का तरीका समझो क्योंकि वीमा ये बहुत जादा होती है वीमा की quantity है वो बहुत अधिक होती है तो अपन उसको समाने रूप से ये तो है नहीं कि सभी को याद रख पाएंगे क्योंकि बहुत जादा होती है quantity में इसलिए हम उनको निकालने का तरीका समझते है सबसे पहले तो Vima होती क्या है देखी Dimension या Vima Vima क्या होती है Vima आपके पास किसी व्युत्पन रासी है कोई भी व्युत्पन रासी है जो मूल भोतिक रासी थी ना उनकी Vima हैं तो मैंने पहले यह आपको दिखा दी कि उनके सिंबल से इस हमाने रूप से परदशित की जाती है लेकिन जो वित्पन भोतिक रासिया जो मूल से बनाई जाती है उनकी वीमाओं का मतलब क्या है वीमाओं का मतलब है जो वित्पन रासिया आप बनाते हो वित्पन रासिया बनाते हो किसको यूज में लेके बनाते हो मूल भोतिक रासी को तो मूल भोतिक रासी पे कितनी पावर आपने लगाई कि आपकी वित्पन रासी बनी कौन-कौन सी मूल भोतिक रासी पे कितनी आपने घात लगाई कितनी पावर लगाई कि आपकी वित्पन रासी जनरेट हुई उसको वीमा बोला जाता जो घात आप लगाते हो जैसे मैं बात करूँ आप बात कर रहे हैं जैसे आप वेग की बात कर रहे हैं वेग क्या होता है विस्थापन अपोन समय ठीक है विस्थापन क्या होता है एक पर इसको आप क्या लिखोगे L1 T उपर जाएगा तो T-1 M का कुछ है नहीं तो MLT सामाने रूप से यूज में लेते हैं तो 3 ये शुरुवात से सामाने रूप से तो M0 लिख सकते हो नहीं भी लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है इसको ऐसे भी लिखा जाता है इसको L1 T-1 भ ये उपर घात आप लगाते हैं व्युत्पन को प्राप्त करने के लिए वो क्या बोली जाती है वीमा ये बोली जाती है एक वीमिये समीकर्ण मतलब जैसे आपको ये कह दिया वीमिये समीकर्ण क्या है वेग की वीमा क्या होती है तो आप ये लिखें वेग की वीमा होती है L 1 T-1 तो इसको पूरे को V में समीकर्ण बोला जाता है ठीक है एक आता है आपके पास दो वीमा और V में समीकर्ण में तो यही है जैसे आप वेग को V को ऐसे लिखो वेग को V से डिनोट करते हैं तो V equal to आप ऐसे लिख दिया तो V की वीमा यह हो गई इसको बोला जाएगा dimensional equation या V में समीकर्ण ठीक है समीकर्ण मतलब V में निकाल के quantity के बराबर रख दो तो यह V में समीकर्ण हो जाएगा तो यह तो समाने बात होगी कि क्या होती है V में इसके बाद हम बात करते हैं सबसे महतुपुन बात वीम ये सम्मांगता का सिध्धान्त principle of homogeneity of dimensions सबसे important यह है क्यूशन जनरली इसको यूज में लेके पूछा जाता है यह अगर आपको समझ में आ गया तो आपके दिक्कत नहीं होगी वीमा मैं सभी की निकाल के बता हूँ आपको बहुत सारी राशियों की तो अभी सबसे important चीज यहां पर यह है क्यूशन जनरली एक तो सीधी विमा पूछती है तो आपको दिक्कत नहीं होती है लेकिन कई बार क्यूशन इससे related पूछा जाता है क्यूशन कहां से पूछा जाता है वी में सम्मांगता का सिध्धान्त सम्मांगता का सिध्धान्त principle of homogeneity of dimension तो देखें क्या होता है वी में सम्मांगता का सिध्धान्त इसमें क्या होता कोई भी सुत्र आपको दिया जाता है जैसे कोई भी सुत्र दे दिया आपको जैसे आपको यह दे दिया F equal to M A सामाने सुतर है ठीक है अब V में समांगता कैसी दांत क्या कहता है left side की जो VMA है वो right side की VMA के बराबर होगी तो F की VMA क्या होती है मैं बता देता हूँ M1, L1, T-2 होती है कैसे आई मैं निकाल के बताऊँ हूँ कोई दिक्कत नहीं है इस तरब देखो M मतलब mass दर्वेमान की VMA क्या होती है M1, A मतलब turn turn की VMA क्या होती है वेग बता समय तो वेग की अभी-भी मैंने निकाल के बताई थी आपको वेग की क्या थी L, T-1 अभी अभी निकाली थी अपने समय को क्या लिखते है T, T की पावर 1 उपर जाके क्या हो जाएगा L तो 1 है T, माइनस 2 हो जाएगा उपर जाके तो देखो left and side की VMA और right and side की VMA बराबर है या नहीं है यही चीज आपको बताता है कोई भी सुत्र तभी सही होगा जब left and side की इस दोनों तरफ की VMA क्या हो बराबर हो VMA समांगता का सिद्ध क्या है कोई भी सितर जो भी आप फोर्मूला निकाल रहे है फिजिकल फोर्मूला वो फोर्मूला तभी वैलीड होगा तभी करेक्ट होगा जब दोनों तरफ की dimension है वो क्या हो बराबर हों इक्वल हों तो यह बोला जाता वी में समांगता कैसे दन अब क्यूश्चन क्या पूशता है कई बार जैसे आपको यह दे दिया कि सिद्ध कीजिए बताइए आपके पास यह सत्ते है या नहीं है जैसे एक क्यूश्चन दे दिया आपको फ़ेस्ट ग्रेड की ही को फोर्मूला दे दिया f equal to m a कौन सा सही है कौन सा सुत्र शही है ठीक है जैसे एक option दे दिया f equal to m a आपको एक क्यूशन दे दिया kinetic energy या गतीज उर्जा T से भी denote करते 1 by 2 m v square कौन सा सही नहीं है सही है सही है भी दे सकता है तीसरा क्यूशन दे दिया T equal to m v square m v cube और अगला क्यूशन आपको दे दिया f equal to mg या w equal to mg आपको वी मिय रूप से बताना है मैं पूरा question लिखता हूँ निम्न में से कौन सा वी मिय रूप से सही नहीं है क्यूशन generally easy theory से question पूशता है सामाने अगर आपको वी मा पूशता तो आपको दिक्कत नहीं आती आप देखो सबसे आपको पता है यह तो यह सही सुत्र है यह भी सही है लेकिन यह तो समाने सुत्र हो गए लेकिन अगर आपको कोई difficult formula दे दिया जाए तब आप कैसे चेक करोगे left hand side की वीमा देखो इसकी और इसकी left और right side की वीमा देखो दोनों बराबर आएंगी तो सही है सुत्र इसकी भी चेक करो left और right side की वीमा t kinetic energy की क्या होती है कारिय या उर्जा की वीमा क्या होती है देखो m1 l2 t-2 कहा से आई मैं निकाल के बताने वाला हूं अभी ठीक है 1 by 2 की कोई वीमा नहीं होती है रासी की दर्वेमान की क्या होती है किलोग्राम किलोग्राम मतलब दर्वेमान की m1 वेक की अभी अभी निकाली थी मैंने l1 t-1 और उसका square है तो square कर दीजिए तो क्या हो गया m1 l2 t-2 देखो left hand side और right hand side की वीमा बराबर है ये सुत्तर दर्वेमान की v की वीमा l1 t-1 अभी निकाली इसकी power cube करो तो क्या हो गया m1 l3 t-3 क्या left hand side मतलब ये वीमा और ये वीमा बराबर है नहीं है इसका मतलब formula गलत है तो ये आपका answer हो गया ये और check कर लो w equal to mg w कारिये या उर्जा की वीमा यही होती है तो कितनी है m1 l2 t-2 m की मतलब की वीमा क्या होती है L1 t-2 आपके पास तवर्ण की वीमा सझ्जा तो वेग बटा समय तोरी कितना था आपके पास L1 t-1 और आप उन में t और लगेगा तो हो गया आपके पास T-2 तो क्या हो गया L1 T-2 तो आपके पास क्या आ गया सुरी डबलू कारिय नहीं है यह वेट है वेट वेट की यह होती है ठीक है तो यह क्या हो गया M1 L1 T-2 यह वेट है ठीक है भार कारिय नहीं है ठीक है यह आपके पास क्या हो गया M1 L1 T-2 W कार ये भी होता है और weight भी होता है तो दोनों उतरब की बराबर है ये formula भी सही है तो आपका answer गलत वाला बताना था तो ये answer हो गया तो ऐसा question आपको पूछा जाता है dimensional analysis से formula सही बताना अगर यही question आपको ये दे दिया जाता देखना अब आप इस question को समझना अगर ये question आपको इस तरीके से दे दिया जाता T equal to 1 by 3 M V square और यहाँ पे दे दिया जाता T equal to M V 1 by 2 तब आप बताओ कौन सा question सही चलो इसको भी मैंने change कर दिया 1 by 6 कर दिया अब आपको बताना इन में से कौन सा सही नहीं है VMA रूप से ये अभी चेक किया तो भी सही है एक बटा चेक की VMA होती रही अभी अभी चेक किया इसकी VMA इसके बराबर होती है इसकी भी इसके बराबर होती है तो ये VMA रूप से सही है फोर्मूले एक्जेक्ट नहीं है लेकिन VMe रूप से फिर भी सही है क्योंकि इनकी Vima और इसकी Vima बराबर है तो ये एक VMe विशलेशन की कमी हो गई आपके पास क्योंकि जो नियतांक जो होते है न उनकी कोई Vima प्रोवाइड नहीं करता है तो आपके पास ये पता नहीं चलता कि नियतांग की वेलू क्या आएगी सुत्र में सुत्र में ये तो पता चल जाता है कि ये पावर क्या आएगी लेकिन यहां पे नियतांग क्या आएगा ये वीमिय विशलेशन आपको प्रदान नहीं कर पाता है तो ये इसकी एक कमी हो गई तो ये VMA visualization इसको भी सही सुत्र बताएगा इसको भी सही सुत्र बताएगा ये गलत हो जाएगा क्योंकि इसकी विमा वराबर होगी नहीं तो VMA visualization के according ये आपका अंस्वर हो गया question में confuse मत होना अगर वहां पर VMA रूप से दे रखा है तो आप इनको गलत नहीं मान सकते ये सुत्र भी आपके सही है मेरी बात समझ गए सभी तो VMA visualization में इस VMA सम्मांगता सिद्धांत से बहुत क्यूशन पूछे जाते हैं कमी भी आपको यहां से समझ में आ गई ठीक है क्या होता है VMA समांगता का सिद्धांत नेट जी आरप का कंपिटिशन होता ना उसमें भी इसका क्यूशन पूछा जाता है VMA समांगता से dimensional analysis को यूज में लेते हो कई difficult question आप इजिली सोल कर पाते हो वहां पे मातरक को मिला लो आपका अंस्वर आ जाएगा अभी देखिए मैं कुछ VMA निकालने का तरीका आपको बता रहा हूँ यह तो हो गया आपके पास VMA विशलेशन होता क्या है अभी देखिए VMA बताने का निकालने का तरीका इधर लिख रहा हूँ मैं भोतिक रासी इस तरीके को समझ लेना बहुत सी चीज़े क्लीर हो जाए क्योंकि VMA बहुत होती है जितनी भोतिक रासी या उतनी भीमा है तो सभी को याद करना संभाव नहीं है निकालने का तरीका समझो भोतिक रासी अन्य रासियों से संबंद यह सबसे important चीज़ होगी आपको सुत्र जो है वह याद रखने और समझने रूप से याद रहने वाले सुत्र है वीमा ठीक है और मात्रक शब से पहले देखो यहाँ पर मात्रक लिखता हूं आगे वीमा लिखता हूं मात्रक यह वीमा शबसे पहले आप आजाओ सबसे पहल राशिया है उनकी विमा मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको जैसे दर्वेमान आ गया तो उसकी विमा हो गई M1 L T लिखना चाहो तो L 0 T 0 तो उनको लिखने की आउसकता भी नहीं लिखना चाहो तो अगर लंबाई आ गई तो L1 M को 0 कर दो T को 0 कर दो समय आ गया तो T1 बाकी दोनों 0 ठीक है उसके बाद ताप आ गया तो ठीटा आपको मैंने ठीटा से बदाया था उसके बाद क्या आ गया विद्धुद्धार आ गई तो MPR A तो इसको आप चाहे तो ऐसे लिख दो M1, L1, M0, L0, T0, A1 ऐसे भी लिख सकते हो शिर्फ A1 लिख दो उसके बाद पदार्थ की मातर आ गई तो सिर्फ मोल बाकी सारे 0 ठीक है उसके बाद आपके पास जोतिती वरता आ गई तो सिर्फ केंडेला ये तो साथ तो आपके पास मूल बोतिक राशिया हैं तो इनकी विमाएं तो यही रहेंगी अभी अपन बात करें किसकी अभी हम बात करें हैं आपके पास। वित्पन बोतिक राशियों जैसे सबसे पहले मैं बात करूं दूरी, विस्थापन, लंभाई, चोड़ाई जितनी भी हैं सभी एक प्रकार की दूरियां होती है अन्य राशियों से कोई संब्ध नहीं कोगी मूल बोतिक राशियों होती है दूरी लंबाई विश्थापन उसका मातरक क्या होता है मिट्र इसमोल M से आप देनोट करते है तो दूरी या लंबाई कैसे लिखी जाएगी M का कोई value नहीं है दर्वेमान कहीं नहीं आता है लंबाई आ रही तो L की power 1 समय की power 0 बड़ा bracket आता है समाने रूप से M, L, T यूज में लेते हो power लगाते जाओ ठीक है आगे बाकी को यूज में लेने मैंने बताया था ना समाने रूप से 3 बोतिक मूल बोतिक राशिया काम में ली जाती है इसलिए अपन तीनों को denote करते हैं आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो L1 लिख सकते हो या सिर्फ L लिख सकते हो तो कोई दिक्र नहीं आपन इस format में चलेंगे ताकि आपको याद रखने में निकालने में दुक्कत नहीं हो अब दूरी आ गया दूरी आएगा तो आप क्या निकाल सकते हो दूरी को इस्तेमाल गरके क्या निकाल सकते हो चाल या वेग तो आपको पता है चाल या वेग क्या होगा देखो चाल को आप कैसे लिखते हो सुतर देखो सदीश राशी होती है विस्थापन सदीश राशी होती है जो आगे अपन डिस्स करेंगे तो चाल और वेग दूरी या विस्थापन का मतलब मिटर इनकी यूनिट क्या होगी मिटर अप उन में समय मतलब सेकिंड तो आप इसकी यूनिट को कैसे लिखोगे मिटर पर सेकिंड यहां ऐसे लिख सकते हो, मिटर सेकेंड इन्वर्स, आप यहां से भी शीदे निकाल सकते हो, डाइमेंशन, दर्वेमान, किलोगराम का कोई पद नहीं है, तो M0, मिटर लंबाई का पद एक है, सेकिंड मतलब टाइम का माइनस वन है, तो क्या आ गया, M0, L1, T, माइनस 1, आ गया तरीका, यहां सुतर से देख लो, दूरी, दूरी मतलब लंबाई, लंबाई के लिए एक पावर, अप उन में समय है, समय नीचे आ रहा है, तो समय के लिए माइनस एक पावर, दर्वे मान का कहीं पे जिक्र नहीं है, तो M0, ठीक है, उसके बाद अपन बात करें, तुरर्ण, एसिलरेशन, एसिलरेशन, यह था स्पीड या वेलोसिटी, एसे डिनोट करते हैं इसको, तुरर्ण क्या होता है, एसिलरेशन होता है, वेलोसिटी ओवर टाइम, तो वेलोसिटी ओवर टाइम, अभी निकाला आपने, समय का फिर से एक और सेकेंड, तो क्या हो गया, मिटर सेकेंड इन्वर्स, आपको पता है, M का कोई पत है नहीं, किलोगराम नहीं है तो M0, मिटर है तो L1, मिटर मतलब लंबाई, सेकेंड की पावर माइनेस टू है, तो टाइम की पावर माइनेस टू, वीमा निकालना आसान है, बस ये सुत्र, अगर आपको पता है, अलग-अलग भोतिक राश्यों के, तो आप सभी को निकाल सकते हैं, उसके बाद, नंबर फूर, तूर्ण आपके पास आ गया, ठीक है, बल, आपको पता है, बल क्या होता है, सामान्य फोर्मूला बल का, बल का सामान्य फोर्मूला आपके पास क्या होता है, दर्वे मान गोना तूर्ण, f equal to am a, सभी को पताना है, mass into acceleration, तो दर्वे मान, दर्वे मान का unit क्या होता है kg, तो iron का unit क्या अभी अभी निकाला, metr per second square या आप इसको लिख सकते हो kg, meter, second square और इसको Newton भी बोला जाता है, क्या बोला जाता है Newton, capital N से denote किया जाता है न्यूटन ये complete unit है, कल की class में मैंने आपको बताया था अब देखो इसकी वीमा क्या हो जाएगी किलोगराम मतलब M की पावर 1 आरा किलोगराम, मीटर मतलब L की पावर V1 सेकिंड की पावर माइनस 2 मतलब टाइम की पावर माइनस 2, तो वीमा क्या आगई इसकी वन वन माइनस 2, 112 इसकी वीमा आगई, ठीक है इसी तरीके से आपन बात करें, छेतर फल की तो इनको याद रखने की आवशेक्ता नहीं है वो छोटा सा समय लगता है, छेतर फल छेतर फल आपको पता है, सभी को दूरी गुणा दूरी होता है वो दूरी लंबाई, चोड़ाई, उंचाई, कुछ भी हो सकती है दूरी गुणा दूरी, लंबाई, बुजा का स्क्वाइर कर दो, कुछ भी कर दो, साइड का स्क्वाइर वो होती तो सारी दूरी आई है तो दूरी मतला मिटर और meter into meter क्या होगा है meter square तो आपके पास वीमा देखो क्या होज़ेगी मास दर्वेमान नहीं है length meter है कितने power है दो time भी नहीं है तो यह आपके पास किसका आ गया 6 तरफल का उसके बाद आयतन आयतन क्या होता है आपके पास आयतन क्या होता है दूरी गुणा दूरी गुणा दूरी चाहिए वो लंबाई गुणा चोड़ाई गुणा हो चाहिए कुछ भी हो भुजा का क्यूब हो 6 गुणा भुजा का क्यूब हो कुछ भी हो वो होती तो सारी दूरिया ही है तो आपके पास इनका unit क्या हो जाएगा 312 आरी तो meter cube तो VMA भी क्या हो जाएगी mass है नहीं, लंबा ही 3 है तो आपके पास L cube हो गया next, घनत्व घनत्व या density density D क्या होती है आपके पास item दरवे मान ओवर item होता है आपके पास एक कांग का है परिपासा भी निकाल सकते हो आपके आसे हैं बहुत अच्छी बात है, इसको एक कर दो तो क्या बोलोगे एकां काा आयतन का दरवे मान, तो एकां का आयतन के लिए दरवे मान को बोला जाता है घनत्व है तो आपके पास यह क्या हो ज़्यगा दर्वेमान का unit kg आयतन का m3 तो ये क्या हो गया? kg m3 की पावर माइनस 3 तो देखो kg के लिए m1 m3 की पावर माइनस 3 मतलग L की पावर माइनस 3 T की पावर है 0 तो ये आपके पास किस के आगया? घनत्व का आगया उसके बाद देखी आगे बड़े गनत्व हो गया बल भी हो गया आपके पास बल आ गया तो आप बात करो कारिय या उर्जा की कारिय या उर्जा वरक है और पावर कारिय क्या होता है? बल गुणा विस्थापन कारिय का सुत्र क्या होता है? बल गुणा विस्थापन 9th class में पड़ा हुआ शुत्र है तो w equal to आप लेखते हो f vector dot dr vector इसको मैं vector क्यों आता वो बाद में बताऊंगा चलो यह होता है बल गुणा विस्थापन तो unit क्या हो जाएगा बल का unit क्या था newton या फिर वैसे लिखो तो क्या था kilogram meter second की power minus 2 newton को यह लिखते है विस्थापन मतलब meter तो क्या हो गया unit kilogram meter square second की power minus 2 kilogram मतलब m1 meter की power 2 मतलब l2 second की power minus 2 तो t की power minus 2 इस तरीके से आप निकाल सकते हो ठीक है उसके बाद next पर बड़े कारिये या उट्जा का मातर के एक होता है unit भी होता है इसको joule बोलते हैं क्या बोलते हैं joule capital J से denote करते हैं इसको newton into meter भी बोला जाता है यह newton यह meter joule equal to newton into meter भी बोला जाता है इसको ठीक है तो आपके पास यह joule होता है ठीक है Sumaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveaveave समय अंतराल आवेग का सुत्र क्या होता है आवेग इक्वल्टू होता है इंपल्स आवेग इक्वल्टू होता बल गुना समय अंतराल सुत्र पड़ा होगा आपने पीछे तो यूनिट क्या हो जाएगा बल का यूनिट न्यूटन समय अंतराल का सेकेंड तो Newton into second हो गए Newton का VMA अभी अभी आपने निकाला था M1 L1 T-2 था ना इसको याद रखो यह कई जिगा यूज में आएगा एक second हो रहे है तो second plus का है यह minus का 2 तो यह क्या हो जाएगा minus का 1 बैट time यहाँ पर minus 2 था Newton की वज़े से second मतलब T1 जैसे यह चलो मैंने Newton का लिख दिया और सिर्फ second का यह हो जाएगा तो power कितनी बची यह आपे minus 1 उके उसके बाद some wave ठीक है some wave क्या होता है आपके पास P momentum बोलते हैं इसको P से denote करते है some wave क्या होता है P equal to दर्वे मान गुणा wave तो some wave आपके पास क्या होता है जैसा नाम है न सम वेग सम वेग बनता है some plus weight से sum का मतलब होता है सेहती बहुत यह ज्यान में सेहती का मतलब होता है दर्वे मान अगर एकदम physics की language बात करें तो दर्वे मान को सेहती बोला जाता है कई बार क्विशन में दे सकता है सहती की विमा क्या होगी सहती मतलब दर्वेमान ठीक है समवेग क्या होगा आपके पास दर्वेमान गुणा वेग तो आपके पास दर्वेमान गुणा वेग तो आपके पास दर्वेमान का यूनिट किलोग्राम वेग का यूनिट मिटर पर से पता हैं, relation क्या है आपके पास सामानने भोतिक राशियों से, मूल भोतिक राशियों से, तो आप बहुत सारी वीमाओं को calculate कर सकते हैं, याद रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीमाओं जितनी भोतिक राशिया होंगे, आगे आप syllabus में जैसे senior secondary level में बहुत सारे topic पढ़ पता होनी चाहिए, और भी बहुत सारी वीमाओं जिनको आप सामानने रूप से निकाल सकते हो, तो सभी को याद रखने की आउसकता नहीं है, सुत्र जैसे जैसे आगे आप topic में बढ़ते जाओगे, आपके पास वीमाओं ग्याद करने के trick आते जाएगे, तरीका आपको प पता होना चाहिए, ठीक है, तो वीमा का एक सामंने question पुछा जाता है, जैसे कई बार question पूछा गया, सामंने सा question पूछा गया, RPSC first grade में, question पूछा गया है, निमन में से बलकी वीमा है, यह question पूछा गया, बहुत सामंने सा question है, जैसे आपको दे दिया, M0, L1, T-1, पहला, दूसरा आपको दे दिया M1L1T-2 तीसरा आपको दे दिया M1L2T-2 और चोथा आपको दे दिया M0L1T-2 ये क्यूशन आपको option दे दिये तो सिधी बात है बलकी वीमा आपको पता है क्यों से होती है ये रही बलकी वीमा निकाल के देख सकते हो आप तो कुछन ऐसे भी दे सकता है आपको चार कोई ऐसे पूछता है निमन मेंसे बता या पूछ सकता है या पूछसकता है वी में रूप से कोई सा गलत है ठीक है इस तरीके से आपको चीज़े पूछ सकता है तो question कैसे पूछा जाता, सबसे important चीज ये, फिर वीमा क्या होती है, वीमा कैसे निकाली जाती है, वो important है, सभी की याद रखने की आवशकता नहीं, सुत्र आपको ध्यान रहेंगे, तो आप वीमा आसानी से निकाल सकते हो, dimension को easily calculate किया जा सकता है, चलिए, इस तरीके से आप analysis को dimensional analysis को dishes कर सकते हो, next class में अपन इन से related, dimensional analysis से related कुछ question dishes करेंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे question को attempt किया जाता है, तो आप channel को subscribe करें, class को continue रखने के लिए, और अपने ज़्यादा से ज़्यादा साथियों के साथ इसको share करें, okay, thank you. झाओने कुछ